Hello guys, welcome to special education. दोस्तों आज है 7 मई 2020 और आज के द हिंदू न्यूज़पेपर के एडिटोरियल सेक्शन में जितनी भी मोस्ट इंपॉर्टेंट वोकेबलरी है जो कि आपके Exam का पार्ट बन सकती है वो हम डिस्कस करेंगे। और जैसा कि आप लोगों को पता है कि हम Tricks के थ्रू डिस्कस करते हैं डेली। सो जो लोग भी पहली बार ये वाली वीडियो देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले दोस्तों कल मैंने आप लोग को एक होमवर्क दिया था जिसके बहुत सारे लोगों ने रिप्लाई किया, तो वो डिस्कस कर लेते हैं सबसे पहले। सो, सबसे पहला जो रिप्लाई आया था, पहले जो मैं बता दूं जो मैंने आपको होमवर्क दिया था वो था रैम्पेंट, जिसको मैंने आपको राम की पैंट के थ्रू याद करवाया था कि जो राम की पैंट है वो रैम्पेंट हो गई, मतलब अनकंट्रोल्ड होके गिर गई, राम की पैंट ऐसे याद करवाया था। सो, सबसे पहला रिप्लाई आया था पेपल अमृत जी का, उसके बाद रूप कौर का, then Sachin Batra जी का रिप्लाई आया था। इन लोगों ने बहुत अच्छे से रिप्लाई किया। I hope आप लोग डेली ही ऐसे रिप्लाई करते रहोगे। सो, अगला दोस्तों जो रिप्लाई आया था वो आया था हरिंदर पाल सिंह का, then उसके बाद रवि गुप्ता का, फिर अर्शप्रीत जी का रिप्लाई आया था। ठीक है, इन लोगों ने बहुत अच्छे से रिप्लाई किया। I hope आप लोग ऐसे ही रिप्लाई करते रहोगे। ठीक है, और ये जो लास्ट रिप्लाई है ये केम हेम का रिप्लाई आया था, ये ऊपर नाम हिडन हो गया था। सो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा फर्स्ट जो वर्ड है। आज का दोस्तों जो हमारा फर्स्ट वर्ड है वो है sketchy, S K E T C H Y, sketchy. Sketchy दोस्तों एक्चुअली एडजेक्टिव की तरह यूज़ होता है, जिसका मतलब होता है इनकम्प्लीट, मतलब अधूरा, जो चीज़ पूरी ना हो, कंप्लीट ना हो, उसे बोलते हैं स्केची। सो हम ये बोल सकते हैं कि लॉकडाउन के कारण जो मेरी स्टडी है, जो बंदे स्कूल्स में पढ़ते हैं उनकी स्टडी इनकम्प्लीट रह गई, बीच में छूट गई। सो जो भी गांव में बच्चे पढ़ते हैं तो उनकी स्टडी लॉकडाउन में स्केची रह गई, मतलब इनकम्प्लीट रह गई, अधूरी रह गई, कंप्लीट नहीं है। और हिंदी में इसका मतलब हो गया अधूरा। सो अब देखते हैं इसको याद कैसे करना है। इसको आप इस तरीके से याद करो, स्केची है ना, तो स्केची को आप याद करो स्केच के through, S K E T C H, sketch. Sketch क्या होता है, आप लोग पेंटिंग करते हो, स्केच बनाते हो, किसी की फोटोज बनाते हो, उसको बोलते हैं स्केच। तो ऐसे याद करो, ये जो मैंने स्केच बनाया है ये स्केच है, ये अधूरा है। या अपने फ्रेंड को बोलो तूने जो स्केच बनाया वो अभी स्केच ही है, मतलब वो अभी इनकम्प्लीट है, अधूरा है, पूरा नहीं हुआ। सो स्केचिंग को हमें स्केच के थ्रू याद करना है। ट्रिक आपके सामने यह है, स्केच स्केची है, ये वाला जो स्केच है ये इनकम्प्लीट है, अधूरा है। अब देख, देख लेते हैं हम न्यूज़पेपर की कटिंग जहाँ से ये वाला सेंटेंस मैंने उठाया है। हाँ, the details on offer are sketchy. ये जो इन्होंने ऑफर दी है इसकी जो डिटेल्स है वो स्केची है, मतलब इनकम्प्लीट है, अधूरी है। ठीक है, तो यहाँ पे स्केची का मतलब हुआ है इनकम्प्लीट या फिर अधूरा। I hope ये वर्ड अब आप लोग कभी नहीं भूलोगे। अगला दोस्तों जो वर्ड है emulate, E M U L A T. Emulate दोस्तों वर्ब की तरह यूज़ होता है, जिसका मतलब होता है फॉलो करना। एमुलेट मतलब किसी को फॉलो करना या फिर किसी पर्सन का अनुकरण करना। लाइक आपके लाइफ में, सबकी लाइफ में कोई ना कोई आइडियल होता है जिसको कि वो फॉलो करता है। लाइक आप अपने पेरेंट्स का, आपके पेरेंट्स आपके आइडियल है और आप अपने पेरेंट्स को एमुलेट करते हो, मतलब आप अपने पेरेंट्स को फॉलो करते हो, उनके नक्शे कदम पर चलते हो। सो एमुलेट समझ आ गया, मतलब किसी को फॉलो करना, अपने आइडियल को फॉलो करना। हिंदी में इसका मतलब हो गया किसी का अनुकरण करना, मतलब वही होता है फॉलो करना। अब देखते हैं इसको याद कैसे करना है। इसको आप याद करो एमुलेट को लेट के थ्रू, कि आपका एक टीचर है, या फिर ऐसे याद करो, एक टीचर है जो कि स्कूल में लेट आया तो प्रिंसिपल ने टीचर को बोला कि अगर आप ही लेट आओगे तो जो स्टूडेंट्स है वो आपको एमुलेट करेंगे, आपके लेट आने पर स्टूडेंट्स आपको एमुलेट करेंगे, मतलब स्टूडेंट्स आपको ही फॉलो करेंगे। सो टीचर को लेट नहीं आना चाहिए। इस तरीके से ट्रिक बनाई है। वैसे सिंपल सा वर्ड है, बिना ट्रिक के आपको याद हो जाएगा। ट्रिक आपके सामने, टीचर लेट आएगा तो स्टूडेंट टीचर को एमुलेट करेंगे, एमुलेट को लेट के थ्रू याद करना है, ठीक है। टीचर के लेट आने पर स्टूडेंट टीचर को एमुलेट करेंगे, मतलब टीचर को ही फॉलो करेंगे, जैसा स्टूडेंट टीचर करेगा वैसे ही स्टूडेंट उसका अनुकरण करेंगे, उसको फॉलो करेंगे। अब देख लेते हैं एग्जाम्पल न्यूज़पेपर की cutting. This is also the reason why other states, ये भी एक रीज़न है कि जो दूसरे स्टेट्स है even if they emulate the measures adopted by the Kerala, अगर वो मेजर को फॉलो करते हैं जो कि केरला ने अडोप्ट किया, मतलब जो प्लान्स जो मेजर केरला ने अडोप्ट किए, अगर उसी मेजर को वो एमुलेट करते हैं, मतलब अनुसरण करते हैं उसी मेजर का या उसी मेजर को फॉलो करते हैं to fight the virus, virus से फाइट करने के लिए। तो यहाँ पे एमुलेट का मतलब I think अब आप लोगों को याद हो गया होगा, समझ आ गया होगा। एमुलेट का मतलब फॉलो करना, और ये हमारा वर्ब की तरह यूज़ होता है। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करने से पहले दोस्तों, एक करंट अफेयर का जो मैंने वीडियो अपलोड किया आज सात मई की, जिन लोगों ने नहीं देखी वो जाके जरूर देखना, क्योंकि हम Tricks के थ्रू करंट अफेयर याद करते हैं। इसके साथ साथ अब मैं स्टैटिक के भी क्वेश्चंस आप लोग के डेली ऐड करना स्टार्ट करूँगा। सो प्लीज़ जो लोग ये वाली वीडियो देखते हैं एटलीस्ट वो लोग तो जरूर देखा करो करंट अफेयर की वीडियो, ताकि आपको Tricks के थ्रू याद हो जाए। सो चलिए मूव करते हैं हमारा अगला वर्ड। आज का दोस्तों जो हमारा अगला वर्ड है वो है entropy, E N T R O P Y, entropy. ये हमारा नाउन की तरह यूज़ होता है, जिसका मतलब होता है डिक्लाइन करना, मतलब कि गिरा देना या फिर गिर जाना। या मैं बोलूँ जो इंडिया की जीडीपी है वो एंट्रोप हो चुकी है, मतलब इस टाइम डिक्लाइन हो चुकी है, गिर चुकी है। हिंदी में इसका मतलब हो गया गिरावट। इंडिया की जीडीपी में अब बहुत ज़्यादा एंट्रोपी देखने को मिली है, बहुत ज़्यादा डिक्लाइन देखने को मिला है, या फिर बहुत ज़्यादा गिरावट देखने को मिली है। I hope आप लोगों को अब ये वर्ड समझ आ गया होगा। अब देख लेते हैं इसको याद कैसे करना है। तो इसको आप इस तरीके से याद करो, एंट्रोपी को आप याद करो टोपी के थ्रू, टोपी के थ्रू, ठीक है। हाँ, जो टोपी थी वो एंट्रोपी होगी, मतलब टोपी गिर गई या फिर टोपी की सेल्स में एंट्रोपी आ गई, टोपी की सेल्स में गिरावट आ गई। सो एंट्रोपी को आपको टोपी के थ्रू कनेक्ट करना है। ट्रिक, ट्रिक आपके सामने है। मेरे दोस्त की जो टोपी है वो एंट्रोपी होगी, मतलब मेरे दोस्त की जो टोपी है वो डिक्लाइन होगी, गिर गई। या इसको आप ऐसे भी कनेक्ट करो कि जो लॉकडाउन के दौरान जो टोपी की सेल है उसमें एंट्रोपी आई है, मतलब टोपियों की जो सेल में वो गिरावट आई है, डिक्लाइन हुआ है। अब देख लेते हैं हम एग्जाम्पल न्यूज़पेपर की कटिंग। यहाँ पे लिखा हुआ है, एक्चुअली ये मैं पूरा कटिंग नहीं लेके आया, आप सब आप सिर्फ इतना पढ़ो, इंक्रीजिंग एंट्रोपी, मतलब जो गिरावट है, जो डिक्लाइन है वो इंक्रीज हो रही है, वो बढ़ी जा रही है, मतलब गिरावट लगातार लगातार गिरी जा रही है, मतलब गिरावट में इंक्रीज हो रहा है। तो आप लोगों को तो बस वर्ड याद रखना है, एंट्रोपी मतलब डिक्लाइन और गिरावट। अगला दोस्तों जो वर्ड है वो है बेल आउट। बेल आउट हमारा नाउन की तरह यूज़ होता है, B A I L O U T, bail out, जिसका मतलब होता है असिस्टेंस, या मैं बोलूँ कि इसका मतलब होता है हेल्प या फिर सहायता करना। आप लोगों ने यार वर्ड सुना होगा bail out packages. Bail out packages वही होते हैं जो कि सहायता वाले पैकेजेस होते हैं। लाइक किसी स्टेट के सीएम ने बोला कि हमें बेल आउट पैकेजेस चाहिए सेंटर से, मतलब वो सेंटर से पैसों की मांग कर रहा है कि पैसों में उनकी हेल्प की जाए, स्टेट के पास पैसे ख़त्म हो चुकी है। इस तरीके से इसका मतलब होता है बेल आउट, मतलब सहायता करना, Assistant, और हिंदी का मतलब, हिंदी में इसका मतलब हो गया सहायता। अब देख लेते हैं इसका मतलब। ट्रिक, ट्रिक है उसको ऐसे याद किया हमने, उसको बेल दिलाकर जेल से आउट करवाने के लिए बेल आउट की ज़रूरत है। मतलब कोई पर्सन है, किसी को मार मुर दिया, जेल चला गया, तो जेल से उसकी बेल करवाने के लिए, उसको जेल से बेल करवाकर उसको जेल से आउट करवाने के लिए बेल आउट पैकेज की ज़रूरत है, मतलब उसको सहायता की ज़रूरत है। बेल आउट की ज़रूरत है मतलब सहायता की ज़रूरत है, पैसों की ज़रूरत है। सो बेल आउट का मतलब क्या होता है, असिस्टेंस या फिर सहायता। और आप लोगों ने वर्ड सुना होगा बेल आउट पैकेजेस, तो आपको ये वर्ड पक्का याद होगा, मतलब सहायता के पैकेजेस की बात हो रही है। अब देख लेते हैं न्यूज़पेपर में कटिंग। सो यहाँ पे कटिंग है, यहाँ पे दिया हुआ है for them to do business, उनके लिए बिजनेस करने के लिए, are lining up for the government bail outs, मतलब सरकारी सहायता के लिए वो लाइन अप किए हुए हैं, ठीक है, सरकारी सहायता, government bail out. I hope ये वर्ड अब आप लोग कभी नहीं भूलोगे। सो मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करने से पहले एक मैं आप लोग को होमवर्क दे देता हूँ, और आज मैं दो वर्ड दूंगा, ठीक है। और एक्चुअली बहुत कम लोग रिप्लाई करते हैं और व्यूज़ भी थोड़े से कम आ रहे हैं, तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करो। और आज का जो होमवर्क है वो है कार्डिनल। कार्डिनल को मैंने आपको कार्ड के थ्रू याद करवाया था, तो मैं पूरा नहीं बताऊंगा, तो आप लोग को इसका रिप्लाई करना है। और एक और होमवर्क है फेशियस, फेशियस को मैंने फेस के थ्रू याद करवाया था। इन दोनों का आप लोग को कमेंट बॉक्स में रिप्लाई करना है with parts of speech, with example और मीनिंग। I hope आप लोग रिप्लाई करोगे, जितने लोग वीडियो देखते हैं एटलीस्ट उतने तो रिप्लाई करा ही करो। सो, हमारा आज का जो नेक्स्ट वर्ड है वो है loony, L O O N Y या L double O N Y, loony. ये दोस्तों एडजेक्टिव की तरह यूज़ होता है, जिसका मतलब होता है मैड या फिर पागल, या आप लोगों के लूनी फ्रेंड होएगे, मतलब पागल फ्रेंड। आप अपने फ्रेंड को लूनी भी बोल सकते हो कि वो पागल है। हिंदी में इसका मतलब हो गया पागल, ठीक है, मैड या फिर पागल। अब बात करते हैं लूनी को आप याद कैसे करोगे। तो दोस्तों लूनी को आप याद करो खूनी के थ्रू, ठीक है। कैसे याद करोगे? खूनी के थ्रू। लूनी को, एक सेकेंड, लूनी को याद करो आप खूनी के थ्रू, कि जो खूनी पर्सन होते हैं, खूनी आदमी होते हैं या जो खूनी होते हैं वो लूनी होते हैं, मतलब वो पागल होते हैं। इस तरीके से आपको याद करना है लूनी को खूनी के थ्रू। खूनी कैसे होते हैं? लूनी होते हैं, खूनी पागल होते हैं। इस तरीके से मैंने ट्रिक बनाई है। सो ट्रिक आपके सामने है, खूनी लोग लूनी होते हैं, खूनी लोग पागल होते हैं, खूनी लोग मैड होते हैं। इस तरीके से। वैसे जो लूनी वर्ड है ये आप फ्रेंड के लिए यूज़ कर सकते हो। मैक्सिमम लोग फ्रेंड के लिए यूज़ करते हैं कि ये मेरा जो फ्रेंड है वो लूनी है, मतलब मेरा जो दोस्त है वो पागल टाइप का एक इंसान है, ठीक है। और न्यूज़पेपर की कटिंग देख लेते हैं। But its challengers were dismissed as a loony fringe, मतलब एज ए मैड फ्रिंज की बात हो रही है। इसके जो चैलेंजर्स हैं उनको डिसमिस कर दिया गया एज ए लूनी फ्रिंज, मतलब पागल या फिर मैड। I hope ये वर्ड भी अब आप लोगों को क्लियर होगा। सो, आज के लिए बस इतना ही रखते हैं एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। और जो भी पहली बार वीडियो देख रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लेना, वीडियो को लाइक करके जरूर जाना। और यार वीडियो को मैक्सिमम, अगर आप लोग वीडियो को शेयर नहीं करते यार, वीडियो को मैक्सिमम मैक्सिमम शेयर किया करो। वीडियो देखते हो तो अच्छी लगे तो थोड़ी सी भी हेल्प मिल रही है, तो अगर एफर्ट्स पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को मैक्सिमम से मैक्सिमम ज़्यादा लोग शेयर किया करो। इसके अलावा करंट अफेयर का जो सेशन होता है उसको भी ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखा करो, ताकि ट्रिक के थ्रू आप लोगों को करंट अफेयर ईजिली याद हो जाए।